नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। मैं रश्मि शर्मा, कैमरामैन शुभम भगत के साथ। जिस तरह से आप देख रहे हैं दर्शकों के सियासी सरगर्मियां शुरू हो चुकी हैं, हर एक पॉलिटिकल पार्टी की तरफ से अलग अलग आवाज़ें उठ रही हैं। वहीं एक तरफ आवाज़ उठी थी मिशन STATEHOOD के प्रधान की तरफ से, मिशन STATEHOOD की बात करें तो लगातार आवाज़ उठी थी कि हमें अपना राज्य का दर्जा वापस मिले, क्योंकि हमारे ब-, राजों महाराजों की, हमारे बुजुर्गों की विरासत हमें वापस मिलनी चाहिए। वहीं दूस-, की दूसरी तरफ ऐसी पार्टीज वो कहती हैं हमें जम्मू को अलग राज्य बनाना है, यानी जम्मू को, अ, बाकी, अ, अ, द-, राज्यों से अलग करना है। तो वहीं पर, अ, बात करें तो आज जिस तरह से गुलाम नबी आज़ाद, अ, यहाँ पे, अ, दिवाली मिलन का कार्यक्रम रखने जा रहे हैं, 3 बजे उनका कार्यक्रम है। और साथ ही साथ कहेंगे अब एक यूनाइट जम्मू मिशन के नाम से आज एक बैठक भी होने जा रही है, जिसमें चौधरी लाल सिंह जी, जिसमें हर्षदेव सिंह जी, जिसमें, अ, टोनी टी एस टोनी, तरनजीत सिंह टोनी और साथ ही साथ रमन भल्ला जी भी शिरकत करेंगे। अब इन सारी बातों का, इन सारी चीज़ों का क्या अनुमान लगाते हैं, अ, Sunil Dimple, इनसे बात करेंगे क्योंकि आज काफ़ी दिनों के बाद हम इनसे फिर से रूबरू हुए हैं। और जो कैप्शन आपने आज देखा है, पहले ही मांग कर रहे थे TATEHOOD का दर्जे की वापस, यानी कि राज्य का दर्जा हमें वापस मिले, पर आज इन्होंने अपने कैप्शन में एडिशन किया कि 370, जहां भाजपा के नेताओं ने, भाजपा ने साफ तरह से कहा कि क़यामत की आखिरी रात तक भी 370 वापस नहीं मिलेगा। चलिए ये क्या कहते हैं इस पर बात करते हैं। Sunil Dimple जी, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी धन्यवाद रश्मि। अ, आपका प्रश्न मैंने सुन लिया और मिशन STATEHOOD Jammu Kashmir 5 अगस्त 2019 के बाद ही अपनी रियासत के दर्जे की, अपने बुजुर्गों की, अपने महाराजा हरि सिंह जी, गुलाब सिंह जी, रणजीत सिंह जी की वो खूबसूरत रियासत जिसका विलय जम्मू Kashmir का भारत के साथ हुआ था, जब 5 अगस्त 2019 को हमसे छीना गया तो हमने उसी दिन महाभारत का ऐलान कर दिया था, जंग का ऐलान कर दिया था कि हम, हमारे साथ ये बेइंसाफी हुई है, हमें विश्वासघात हुआ है, हमारे साथ धोखा हुआ है कि बिना हमसे पूछे हमने मांग ही नहीं की और हमारी रियासत को तोड़ दिया गया, हमारे जम्मू Kashmir और Ladakh को अलग-अलग कर दिया गया। और जो खूबसूरत रियासत का विलय बा-, महाराजा जी देश के साथ, भारत के साथ करके गए थे, आपको क्या अधिकार था कि आपने उसको अपने मैनिफेस्टो को पूरा करने के लिए आपने हमारी रियासत को तोड़ करके मामूली सी यूनियन टेरिटरी बना दिया। और महाराजा जी और हमारे बुजुर्गों का हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, गुज्जर, बकरवाल, चिनाब वैली, पीर पंजाल, 1 करोड़ 30 लाख लग, अ, लोग और Kashmir की आवाम आज मिशन STATEHOOD Jammu Kashmir के साथ है और आज हमारे साथ कंधे से कंधा मिला करके चल रही है। आपने जिनका जिक्र किया, गुलाम नबी आजाद साहब का, उनका भी निमंत्रण पत्र मुझे आया है, लेकिन मेरी अपनी मसरूफियात हैं कुछ।
जी,
मैं शायद दिवाली मिलन पार्टी में, अ, कुछ उसी टाइम क्लैश कर रहा है। और जी हाँ, जी हाँ, निमंत्रण सभी की तरफ से आया है और अच्छी बात है।
आपको भी, आपको भी शायद निमंत्रण आया है। जी जी,
मैं जो भी संगठन आज 3 बजे या 3:30 बजे जो मीटिंगें कर रहे हैं, जिनके आपने नाम लिए, मैं उनको मुबारक देता हूं और माफ़ी क्षमा जांचना चाहता हूं कि शायद मैं आपके कार्यक्रमों में नहीं आ पाऊं, क्योंकि मेरी अपनी मसरूफियात है। मैं कल ही अभी बाहर से आया हूं। तो साथ में मैं ये, लेकिन ये कह, ज़रूर कहूंगा रश्मि कि मैं जम्मू Kashmir और Ladakh की और विभाजन पार्टीशन नहीं होने दूंगा। मैं दफा 370, 35 ए विशेष अधिकार, अपना स्टेट सब्जेक्ट वापस लेकर के रहूंगा। और जो भी आवाज अलग Kashmir या अलग जम्मू राज्य की उठेगी, हम उसको नजरअंदाज करेंगे। वो कुछ समय के लिए जाती मफाद के लिए राजनीतिक घटिया किस्म के जुमलाबाजी स्लोगन्स हो सकते हैं, लेकिन वो जम्मू Kashmir दा बेटा होई गै नहीं सकदा। जेह्ड़े महाराजा हरि सिंह जी जेह्ड़ी साढ़ी रियासत देइयै गए हे, जम्मू Kashmir, Ladakh, POK, Gilgit, Blatistan तक साढ़े सरहदां हियां, उस जम्मू Kashmir दा डोगरा बेटा या बेटी कि'यां होई सकदी ऐ जेह्ड़े अपने बजुर्गें दी विरासत गी बचाइयै नहीं रखी सके। अज्ज जम्मू गी अलग करने दी आवाज अस होर रस्ते कढगे। अज्ज अगर, अगर साढ़े कन्नै जम्मू कन्नै भेदभाव होया है, Kashmir कन्नै भेदभाव होया है, 370 दे खिलाफ प्रोपोगंडा होया है, अज्ज जम्मू और Kashmir दे लोग त्राही त्राही करा then कि 370 और भारतीय जनता पार्टी की वोट देना उनकी सारे कोला बड्डी गलती थी। अज्ज व्यापारी बर्बाद, ट्रांसपोर्टर व्यापार, बेरोजगार नौजवान परेशान, और वो बी टीमां न भारतीय जनता पार्टी दियां और जम्मू Kashmir विरोधी पार्टियां न जेह्ड़ा जम्मू गी अलग करने दी या Kashmir गी अलग करने दी गल्ल करदियां।
सर, आज एक प्रेस वार्ता भी की आपने, उसने बी टीम, अभी भी आप जिक्र कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी की बी टीम, ये कौन सी बी टीम हम आपसे जानना चाहेंगे सर, किस बी टीम की बात कर रहे हैं आप?
जी ये वही बी, जी मैं वही बी टीम्स की बात कर रहा हूं जो अलग जम्मू और अलग Kashmir की बात कर रहे हैं। ये हमारे, अगर आप लोग संघर्ष इंकलाब नहीं ला सकते हैं तो बराए मेहरबानी आज 1 करोड़ 30 लाख अवाम, नौजवान, व्यापारी, जम्मू का और Kashmir का ट्रांसपोर्टर सब इकट्ठे हुए हैं। आज जम्मू Kashmir और Ladakh एक साथ रहना चाहता है रश्मि, लेकिन ये बी टीमें जो आवाज उठा रही हैं अलग Kashmir अलग जम्मू, वो बी टीमें हैं भारतीय जनता पार्टी की, और वो लोग जानते हैं।
सर, पहले आपने मिशन STATEHOOD की आवाज़ आपके मिशन STATEHOOD के बैनर तले उठी, आपने उठाई थी, पर अब एक एडिशन हुई है 370 की।
जी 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 जी
क्या 370 से क्या नुकसान है? सबसे पहले सवाल पूछना चाहेंगे, क्योंकि जब हम कवरेज करते थे कई बार वाल्मीकि समाज के, गुरखा समाज के लोग होते थे, उनको उनका अधिकार नहीं मिलता था, उनके बच्चे या ये वाल्मीकि समाज के लोग कहते थे अगर हम आप लोगों की गंदगी को साफ करते, ज़रूरी नहीं हमारे बच्चे भी गंदगी को साफ करें, हम भी चाहते एक अच्छा उनकी भविष्य हो, अच्छे भविष्य की कामना करते हैं।
बहुत अच्छा आपने कहा, बिल्कुल।
तो ये अगर तीन सौ टूटने से उन लोगों को यहाँ पर उनका अधिकार मिला है, तो फिर आप क्यों, आप लोगों को आपत्ति हो रही है कि आप 370 को और भी गुरखा समाज को यहाँ पर, क्योंकि ये तभी हुआ जब 370 का अनुच्छेद 370 टूटा, तभी इन लोगों को इनका अधिकार मिला।
हमने उनके, हाँ बिल्कुल। नहीं नहीं, इनको इनको पहले के भी अधिकार थे, थे हमने इनका कभी विरोध नहीं किया है।
सर
POK POK रिफ्यूजी हों या वेस्ट पाकिस्तानी रिफ्यूजी हों, जो हैं उनको अधिकार मिलना, हम उनको, हाँ 370 से आपत्ति ये है कि हमारे तमाम बेरोजगार नौजवानों को नौकरियां नहीं मिल रही, बाहर के घर जवाइयों को डोमिसाइल दिए जा रहे हैं, हमारे अपने बच्चे 30 लाख बेरोजगार नौजवानों को नौकरी नहीं मिल रही।
हम्म, बिल्कुल, काफी सारे लोगों को उनका अधिकार मिला, तो इससे आपत्ति क्या 370 से सर?
आप मेरे साथ थी, 1600 हेल्थ वर्कर्स को नौकरी से निकाला जा रहा है। आप मेरे साथ थी, पीएचई, पीडीडी, पीडब्ल्यूडी के डेली वेजर, रहबर खेल, टीचर, जंगलात, सेहत, उनको नौकरियां नहीं मिल रही और यहां तक कि वो आत्महत्याएं पीएचई के डेली वेजर्स कर रहे हैं।
पर ये तो काफी सालों से पीएचई डेली वेजर तो आज काफी सालों से ही ऐसे ही जैसे थे वैसे ही ये परेशान है।
जी, लेकिन उनको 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 ये पक्का करने के लिए तैयार ही नहीं है, रेगुलराइज करने के लिए तैयार नहीं है। और आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि रहबरे खेल टीचर जिन्हें सौ रुपया मेहनताना मिलता है, हाँ, उनको भी ये ई श्रम में यानी कि लेबर डिपार्टमेंट के साथ जोड़ रहे थे, और जब जोड़ रहने जा रहे थे तो ये इतने बीएससी पीएचडी किए हुए, बीपीएड एमपीएड किए हुए बच्चे क्या ये लेबर क्लास में जाएंगे क्या?
फेज टू, बिल्कुल,
और 6000 चुने हुए बच्चों को आपने जेकेएसएसबी ने क्लास फोर से निकाल दिया। खैर ये सारी बातें इसका ये, और हमें फायदा क्या हुआ 370 हटने के बाद? आपने हमारे सारे कानून बदल दिए, हमारा स्टेट सब्जेक्ट छीन लिया। आज Ladakh हमारे साथ रहना चाहता है, वो जम्मू Kashmir रियासत के साथ रहना चाहता है। आप हमें बंटवारा क्यों कर रहे हैं? ये लोग जिनको टेस्टेड पॉलिटिकल पार्टी उसके लोग हैं जो अब सत्ता में नहीं रहे हैं, बुरी तरह से पिट गए हैं, या उन्हें इन्हीं नारों के ऊपर, अलग अलग नारों के ऊपर क्या कितने वोट हासिल हुए, ये जरा समीक्षा तो करें अपनी, ये अपना अपना वो इंटर इंटर वो तो करें, विश्लेषण तो करें, खुद से पूछें कि आपको कितने वोट मिले। आज जम्मू और Kashmir, Ladakh, चिनाब वैली, पीर पंजाल एक साथ रहना चाहता है तो आपको तकलीफ क्यों हो रही है भाई? आज अवाम साथ रहना चाहती है, अवाम के नाम के ऊपर मैं मैं खुद, आपने कहा ना, मैं खुद तमाम राजनीतिक दलों को ये कब से अपील कर रहा हूं कि एक मंच के ऊपर आ जाइए, एक मंच के ऊपर।
तो सर आज आप शायद आपकी बात ही मानकर आज एक एक मंच पे आ रहे हैं जो टू यूनाइट Jammu मिशन, उसमें रमन भल्ला, चौधरी लाल सिंह, जो कि हर्षदेव सिंह और टी एस टोनी जो वजीर हैं, टी एस टोनी, तरनजीत सिंह टोनी जो कि सुचेतगढ़ से डीडीसी इलेक्शन जीत कर आए हैं, पहले नेशनल कॉन्फ्रेंस से ताल्लुक रखते थे।
बड़ी अच्छी बात है। हम्म हम्म जी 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 जी।
तो एक मंच ऐसा जिसमें आज पहली बार देखने को मिलेगा टू यूनाइट Jammu के मिशन को लेकर आज ये एक ही मंच पर एक ही जगह बैठकर सारे बात करेंगे। इसको किस तरह से लेते हैं आप इस चीज़ को सर?
अच्छा है, देख लेते हैं उनका क्या रोड मैप है, क्योंकि मिशन STATEHOOD का रोड मैप तो ये है कि हम Jammu Kashmir Ladakh को फिर से इकट्ठा करना चाहते हैं, POK Gilgit Blatistan को Jammu Kashmir का हिस्सा बनाना चाहते हैं। और मेरे इस रोड मैप को आज कांग्रेस भी मानने को तैयार है। राहुल गांधी, जी ए मीर, सोनिया गांधी, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला, महबूबा मुफ्ती, अपनी पार्टी, अल्ताफ बुखारी, सज्जाद लोन, तमाम राजनीतिक दल जितने भी हैं वो रोड मैप मिशन STATEHOOD के ऊपर चल रहे हैं। और मैं आज खुल के बोल रहा हूं कि मैं उन तमाम पॉलिटिकल लीडर्स के साथ हाथ मिलाने के लिए तैयार हूं।
ये, ये, ये कहीं रास्ता आपने दिखाया क्या?
है?
रास्ता आपने दिखाया?
जी हाँ, बिल्कुल इसी रोड मैप के ऊपर चल रहे हैं।
आप तो हर बार एक आपके रोड मैप पर आप पहले कहते हैं, बाद में पॉलिटिकल नेता जो उन चीज को अपनाते हैं सर।
जी हाँ, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि इसके अलावा तो कोई रास्ता है ही नहीं ना। और ये 370 के लिए भी बैठे हुए हैं। लेकिन आपसे एक गुजारिश है, जिन नेताओं के मैंने मान सम्मान के साथ नाम लिए हैं भाई, अरे यार 370 सुप्रीम कोर्ट में पड़ा हुआ है। यह लोग Jammu Kashmir विरोधी हैं जो 370 को दफन करने की बात करते हैं। आज भी मैं देख रहा था, अखबारों में पढ़ रहा था, समाचार पत्रों में पढ़ रहा था कि बड़ी हैरानगी की बात है कि वो कह रहे थे कि 370 हटने के बाद Jammu Kashmir के लोगों को डेवलपमेंट हुआ है, एम्प्लॉयमेंट मिली है और, अ, हालात सुधरे हैं। कहाँ हालात सुधरे हैं भाई? घरों में घुस घुस कर मासूम लोगों की, कश्मीरी पंडितों की, सिखों की, मुस्लिम भाइयों की हत्याएं हो रही हैं। आज भी हमारे कांस्टेबल और, अ, इनकाउंटर्स हमारे पुंछ रजौरी में चल रहे हैं।
और पुंछ में लगातार 40 दिन से एनकाउंटर जो स्टार्ट है, बिल्कुल
कहाँ हालात सुधरे हैं? 300 सांसद और 70 मिनिस्टर भी चक्कर लगा करके चले गए। अमित शाह जी स्वयं आए, महाराजा हरि सिंह जी के जन्मदिन की घोषणा की, अ, छुट्टी की घोषणा नहीं की, एक श्रद्धा के श्र-, श्रद्धांजलि तक नहीं दी। चौबीस, अ, छब्बीस अक्टूबर को आपने विलय दिवस किसका मनाया? क्यों मजाक कर रहे थे वहां महाराजा हरि सिंह जी के स्टैचू के पास सामने खड़े होकर के?
सर, पर हम जब भी भाजपा के नेताओं से सवाल पूछते हैं, जब जी जो कि रविंद्र रैना जी भी वहाँ पर मौजूद थे और जो कि केंद्रीय मंत्री भी वहाँ पर आए थे, पर जब भी हम उनसे सवाल पूछते हैं उनका यही कहना जवाब में यही होता है कि जिन महाराजा विलय दिवस की, यानी कि महाराजा जी को ही समर्पित है विलय दिवस, पर जिनकी वजह से हम बार बार यही कहते हैं कि जनता ये नहीं चाहती, जनता चाहती है महाराजा जी के, महाराजा हरि सिंह जी के जन्म दिवस की छुट्टी मिले, तो आप अपनी मर्जी से विलय दिवस की छुट्टी दे रहे हैं, तो ऐसे कैसे चलेगा?
एक मिनट सुनिए,
जी।
देखिए, अ, हाँ बिल्कुल आपने रश्मि बिल्कुल सही कहा। इनसे जरा ये पूछिए कि आपने महाराजा जी और अपने डोगरा रियासत की पगड़ी को ही उछाल दिया। आपने उन महाराजा जी के बनाए हुए तमाम कानून, वो जो 370, जो 35 ए हमारा स्टेट सब्जेक्ट जो हमारी प्रोटेक्शन करता था, और 370 ते अज सारे व्यापारी, चाहे नरवाल सरवाल, वेयर हाउस, लिंक रोड, कनक मंडी, रघुनाथ बाजार, पुरानी मंडी, रेजिडेंसी रोड दे होटल्स, व्यापारी, ट्रांसपोर्टर्स, होटलियर्स, रेस्टोरेंट ओनर, वो आखा दे हिंदे दफ्तरें दे बाहर जाइए।
कनक मंडी बिल्कुल,
सी I S F दे बच्चे, रहबरे खेल टीचर्स दे, होम गार्ड दे, उ'नें आखेआ S P Os, P H E, P D D, P W D दे डेली वेजर जेह्ड़े अज्ज इस करिए पक्के हाँ, डेंटल सर, वो यही, हाँ, आप मेरे साथ थी ना, आप खुद कवर करती हैं जीरो ग्राउंड पे, और मैं आपको फॉलो करता हूँ रश्मि, ये शिव टाइम को फॉलो करता हूँ मैं, खुद देखता हूँ कि जब का इस ब्रेकिंग न्यूज़ कौन सी है, कहाँ पे पहुंची, कहाँ जम्मू पहुंचा, कहाँ जम्मू कश्मीर जा रहा है।
एसपीओ सर, डेंटल सर्जन्स सर, काफी याद है सर।
तो रश्मि को मैं सबसे पहले, अच्छी पत्रकारिता है ना, अच्छी पत्रकारिता ज़मीनी स्तर से करती है, इसलिए मुझे इनकी जर्नलिज्म अच्छी लगती है। खैर, तो ये सारे के सारे 370 की गलती को कह रहे थे कि हमसे बहुत बड़ी भूल हो गई। और इनको पूछना, आपने महाराजा जी का सम्मान क्या किया? आपने उनके सारे बनाए हुए कानून को तो, तोड़ फोड़ करके पाँव के तले मसल दिया। और आप विलय दिवस, विलय तो रश्मि Jammu Kashmir और Ladakh का हमारे महाराजा जी करके गए थे, अब वो रियासत तो रही नहीं, तो विलय दिवस किसका मना रहे थे भाई? आपने रियासत तोड़ने के बाद POK Gilgit Blatistan को आजाद करवाने के लिए कौन से कदम उठाए भाई? और आप तुस हर वेले बोलदे 370 असें दफन करी ओड़ेआ, दफन करी ओड़ेआ, कि जुडिशरी सुप्रीम कोर्ट थुआढ़े अंडर है के? अजें ओह् सुप्रीम कोर्ट च केस चला दा ऐ और सुप्रीम कोर्ट च Jammu Kashmir गी 370 मिलना ऐ। और मैं इ'नें तमाम राजनीतिक दलें जि'नें उत्थै अपील कीती दी ऐ, उं'दी गुजारिश करगा कि ओह् 370 गी दे वास्ते तारीख लैन और जल्द कोला जल्द फैसला करन। और मैं एक बात और, पहले रियासत, फिर उसके बाद चुनाव, एक संदेश ये। दूसरा, कोई और विभाजन, कोई और डिवीजन Jammu Kashmir दी सानू बर्दाश्त नहीं। नंबर 3, 370 महाराजा हरि सिंह जी सानू देइयै गए थे, उस गौ माता दी तरह ही साढ़े वास्ते, जेह्ड़े साढ़े अधिकारें गी सुरक्षित रखदी ही, सानू दुद्ध भी दिंदी ही, सानू पालती ही, हैं, एक कामधेनु गां दी तरह थी थी।
कामधेनु कामधेनु का कामधेनु का
अरे तुसें उसी भी नहीं संभाली सके। ये जयचंद लोग बड़े जुल्म कीते सानू। 370 के बाद थोया के टोल प्लाजा, टोल टैक्सीज, बिजली दे स्मार्ट मीटर, है, पानी दे मीटर, रोड टैक्सीज, रोड।
पर सर अब अब एक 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 चीज़ तो सर, एक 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 तरफ तो कहीं ना कहीं हमें सराहना करनी पड़ेगी, एकदम से जो पेट्रोल डीजल के दाम कम हुए, बारह रुपए पेट्रोल के और डीजल के कम हुए, जनता को कहीं ना कहीं थोड़ी राहत तो मिली है।
अरे यार रश्मि, सुन रहा था मैं तेरे को, सुन रहा था आपको पेट्रोल पंप के ऊपर, क्योंकि आपको तो बताना था कि ये हुआ है, लेकिन सुनो ना जी, जी, हाँ, मैं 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 उसका व्यूज बता देता हूँ।
जी बिल्कुल, पर जनता के जनता के रिव्यूज क्या थे वो भी बताएं सर। जी जी
कक्ख फायदा नहीं होया, ये चंद रुपए कट घटाइए ना। अरे साढ़ी ते एह् मांग ही कि पेट्रोल, डीजल, एलपीजी गी जीएसटी दे दायरे दे विच लियांदा जाए। इ'यां तुस नारे लांदे रौंह्दे, एक विधान, एक संविधान, एक प्रधान, है, ते इसी इसी की नहीं करदे हून जीएसटी दे दायरे दे विच पेट्रोल, डीजल, एलपीजी? इंटरनेशनल मार्केट च 25 रपेऽ दा पेट्रोल है, है। जिसलै मोदी जी ने 2014 च सरकार बनानी ही ते रामदेव जी ओह् लुंगी पाई पाइयै ते स्टेजें उप्पर नचदे हे, भाई और बहनों तुसें गी 50 रपेऽ लीटर तेल चाहिदा जां किन्ना? ते मोदी जी उं'दे कोला बी अग्गें निकले, उ'नें आखेआ मैं देश का प्रधानमंत्री बनूंगा तो 35 रपेऽ लीटर पेट्रोल दूंगा। अब पूरा करो अपना चुनावी वादा।
अब क्यों 25 रुपए लीटर का? और वो भी रश्मि, मैं देख रहा था, आपने अपना जर्नलिज्म का काम था, आपने अच्छी तरह से निभाया। और उस पेट्रोल दे विच भी एथेनॉल मिलावट करिए बेचेआ जा दा। साढ़ी गड्डियें दी एवरेज खत्म होई गेई, साढ़े गड्डियां खराब होआ दियां न। सो ये दूसरा मुद्दा है। लेकिन अज्ज जेह्ड़ा अहम संदेश Jammu Kashmir दी अवाम दी तरफ तू भेजना चाहना, तमाम राजनीतिक दलें गी, तमाम वो अपने आप गी जेह्ड़ा आखदे न कि Jammu Kashmir दी अगर ओह् बेटे या बेटी हैन ते ओह् होर डिवीजन दी गल्ल नेईं करन, विभाजन दी, Jammu Kashmir ते Ladakh गी किट्ठा करने दी गल्ल करन, नंबर 1। नंबर 2, POK Gilgit Blatistan गी Jammu Kashmir दा हिस्सा बनान, 370 वापस लैन, अपनी डोगरा रियासत वापस लैन, और Jammu Kashmir, Ladakh, चिनाब वैली, पीर पंजाल, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, गुज्जर, बकरवाल, पहाड़ी, सारे कट्ठे रौह्ना चांह्दे न, सारे मेरे कन्नै मिशन STATEHOOD दे कन्नै न। ते फिर तुस उ'नेंगी बंडने दी कोशिश की करा दे ओ? जिसलै तुस बंडने दी कोशिश करगे ते इ'यो जेही विवान, विभाजित, कंट्रोवर्सियां पैदा होङन। जि'यां क्रिकेट दा विवाद दिक्खी लेआ तुसें, अज्ज Kashmir दे लोकें दा होर इस तो ज्यादा केह् साथ चाहिदा तुहानू कि आज Kashmir का मुस्लिम तमाम माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोग रश्मि कह रहे हैं कि इन इनोसेंट अनआइडेंटिफाइड गनमैन जो लोगों को मार रहे हैं, उन हत्याओं के पीछे, किलिंग्स के पीछे कश्मीरी नहीं है। तो भाई उनका भरोसा करो। आप भरोसा Jammu का नहीं करते, आप Kashmir का नहीं करते। एक तरफ कहते हैं हाथ बढ़ा रहे हैं दोस्ती का, दूसरी तरफ कहते हैं उनसे बात करेंगे, तो बात भी नहीं करते, रियासत भी। और एक बात मैं केंद्र सरकार को भी कह दूं कि सिर्फ एक ही रास्ते से Jammu Kashmir में हालात सुधर रहे हैं। झूठ बोलना बंद कर दीजिए। जो आप ये कहते हैं कि 370 हटने के बाद Jammu Kashmir के लोग खुश हैं, बिल्कुल खुश नहीं है, हकीकत है। और साथ में दोस्ती कीजिए, Jammu Kashmir Ladakh का रियासत का दर्जा हमें चुनावों से पहले दीजिए, क्योंकि इस तरीके के आप हमें लगता ही नहीं है कि ये रियासत हमको वापस देंगे।
जी Sunil Dimple जी, जिस तरह से आज एक आखिरी सवाल पूछेंगे, आज जो कि एक मंच पर यूनाइट Jammu मिशन को लेकर दिग्गज नेता डोगरा स्वाभिमान संगठन के हो गए, पैंथर पार्टी के हो गए, जो रमन भल्ला कांग्रेस के हो गए और तरनजीत सिंह टोनी जो कि निर्दलीय उम्मीदवार हैं, तो उनके जो अब आज एक बैठक होने जा रही है और क्या क्या उम्मीद करते हैं, क्या संदेश, क्या उम्मीद करते हैं आप?
जय हिंद। हाँ, संदेश, आप, आप संदेश, मैं, मैं यही उनसे कहूंगा कि मैं तो भाई बड़े देर दा तुहानू गला रहा कि इकट्ठे होइयै बैठो।
तो आपका आप आप क्यों नहीं जा सकते? क्योंकि आप अगर हमारे माध्यम से अपनी बात रखते हैं, आप वहां जाकर भी तो
नहीं, मेरी मसरूफियत है, मेरी मसरूफियत, ये इंदे सारे कन्नै मेरी गल्लबात होंदी रौंह्दी ऐ। चार दिन, तिन्न दिन पैह्ले ते अस किट्ठे हे सारे।
जी जी
हैं? आपको क्यों तो, आप तुस Dimple गी इंदे कोला अलग क्यों करा दे हो? मिगी खुशी है अज्ज इस गल्ल मुद्दे दे।
सर, हम अलग नहीं कर रहे, हम ये कह रहे हैं आप भी बैठकर बीच में जाकर जो सामने आमने बा, आमने सामने बात होती है शायद इसका
अरे अब मैं, मैं आजाद साहब दे जावां या इधर जावां या कुधर जावां, मैं इधर जाऊं या उधर जाऊं, हैं?
मतलब मतलब विडंबना होगी, अब कहाँ जाए, मतलब समझ नहीं आ रहा।
देखिए पहले, पहले देख लेने दीजिए ना, पहले, पहले, पहले सारे दिक्खो ना। मैं तुसें दस्सां कि जरूर कांग्रेस मेरी गल्ल करा दी है, नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीडीपी, अपनी पार्टी मेरी गल्ल करा दी है, लेकिन अजे एह् पच्ची परसेंट रोड मैप फॉलो करा दे न केंद्र दे विच और जम्मू Kashmir च भी सरकार बनाने दा। अगर जिन्नी देर तक तुस हंड्रेड परसेंट फॉलो नहीं करगे मेरा रोड मैप, मिशन STATEHOOD दा रोड मैप, उन्नी देर तक मैं चाहगा कि तुस सारे इकट्ठे हो।
जी।
एक सुनो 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 एक मिनट, मैंने बताया ना, ये सिर्फ यहां तक बात करते हैं कि स्टेट दो, ठीक है, STATEHOOD होनी चाहिए, लेकिन उसके आगे 370 होना चाहिए कि नहीं उसके ऊपर कोई बात नहीं करता।
सर, जिस तरह से जी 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 जी
जम्मू Kashmir और Ladakh इकट्ठा होना चाहिए कि नहीं उसके ऊपर ये सारे कोई बात नहीं कर रहे। POK Gilgit Blatistan नए नक्शे का हिस्सा बनना चाहिए कि नहीं उसके ऊपर कोई बात नहीं करते। यहां पे आकर के मुझे निष्पक्ष होकर के जम्मू की भी बात करनी है, Kashmir की भी करनी है, Ladakh की भी बात करनी है, और POK Gilgit Blatistan जो पार्लियामेंट में मेरे रेजोल्यूशन पारित हुआ है उसको भी पूरा मान सम्मान दे करके अपने संविधान के मुताबिक इस रियासत का गठन करना है जो महाराजा हरि सिंह जी हमको दे के गए थे।
जी जी। सर, जिस तरह से अभी अ, केंद्र सरकार की, भारत सरकार की तो लेफ्टिनेंट गवर्नर की तरफ से मिल के जो टोटल है एक ब- पट- डीजल की बारह रुपये और अ, डीजल सत्रह रुपये और पेट्रोल बारह रुपये कम हो, क्या आपको लगता है इसी तरह का कोई ऐसा कदम उठाएगी अ, क- भारत सरकार कि जिस तरह से हमारे पैंसठ हज़ार से भी ज़्यादा डेली वेजर्स हैं, हमारे एस पी ओज हैं, हमारे होम गार्ड्स हैं, हमारे टेन प्लस टू कंट्रेक्चुअल लेक्चर्स हैं, हमारे रहबरे खेल फेज़ टू के बच्चे हैं, हमारे डेंटल सर्जन्स जो हैं आए दिन जो और, और एक, एक बड़ा मुद्दा सामने आया है जो कि एज रिलैक्सेशन को लेकर जो सब इंस्पेक्टर्स की अब दस तारीख से पोस्ट हैं, अब फॉर्म फिलअप होने जा रहे हैं, वो लगातार अपनी मांग को लेकर इवन के लेफ्टिनेंट गवर्नर तक भी उन्होंने अपने मेमोरेंडम सौंपने को और डीसी जम्मू को भी दिया है।
हम्म, हम्म। हम्म।
उन पर सबसे ज़्यादा गौर करने की बात है। क्या आपको लगता है आने वाले समय में जिस तरह से पेट्रोल डीजल के दामों में क- कमी आई है, एकदम से इस तरह का कोई चमत्कार होगा अ, केंद्र सरकार, भारत सरकार की तरफ से कि जनता, हमारे युवाओं के चेहरों पर खुशी आएगी और कहीं ना कहीं विश्वास?
रश्मि, रश्मि, ये इतने अच्छे अच्छे प्रश्न जो है ना, अच्छे अच्छे जर्नलिस्ट ही कर सकती है।
जी।
एक एक प्रश्न को सर्जरी कर रही हो आप, बहुत अच्छा।
<laughs> जी सर, क्योंकि जनता के सवाल है सर ये।
हाँ, जनता के सवाल हैं, इसीलिए तो आप ये Dainik Shiv Times अच्छा लगता है। और इनके बारे में अब, अब मैं बता देता हूँ। देखिए, ये जो मैंने कल ही अभी एक वीडियो रिकॉर्डेड मेमोरेंडम तीन दिन पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा साहब को और director general of police Jammu Kashmir ji को वीडियो रिकॉर्डेड मेमोरेंडम भेजा और उनसे मैंने कहा है कि ये एज रिलैक्सेशन सब इंस्पेक्टर की भर्तियों के लिए की जाए, जिनकी आपने कहा कि दस तारीख को हो रही है।
जी। जी।
मुझे लगता है कि कुछ ना कुछ हल निकलेगा। नंबर दो, फिर उसके बाद छः हज़ार जो हमारे वो जो क्लास फोर में पढ़े लिखे B S C, B Ed, M Ed, M Tech, B Tech बच्चों को निकाला गया, उनको लेकर के मैंने संघर्ष किया और उनके साथ धरने प्रदर्शन भी किए और चीफ सेक्रेटरी और एलजी मनोज सिन्हा साहब सभी को, प्रशासन को मैंने वो पहुंचा दी। उसके बाद सोलह सौ आंगनवाड़ी वर्क सॉरी हेल्थ वर्कर्स को जब ये निकाल रहे थे, तब भी आपने देखा कि मैंने एलजी साहब को कहा था या तो इनको अपने ऑफिस में बुलाइए या उनको, और डेंटल सर्जन्स के लिए भी मैंने राज्यपाल साहब को कहा था कि बीडीएस सर्जन्स की पिछले तेरह साल से कोई हुआ नहीं, या तो इनको राजभवन में बुलाएं या इनके पास आएं, तो उनको भी राजभवन में बुलाया गया कहने के ऊपर। तो दूसरा, Sunil Dimple मिशन STATEHOOD जो अपना काम है वो एक सही तरीके से ईमानदारी के साथ कर रहा है। अब प्रशासन अगर कोई उसमें कुताही करे तो उसमें मैं तो कुछ नहीं कर सकता। गवर्नर साहब मेडिकल कॉलेज भी आए थे, लेकिन अफसोस की बात यह है कि गवर्नर साहब, एलजी साहब, आपके जाने के बाद तीन महीने के बाद उनको ये एक्सटेंशन ऑर्डर नहीं है, ये टर्मिनेशन ऑर्डर है जो तीन महीने के पहले ही उनको थमा दिया गया कि तीन महीने के बाद आपकी नौकरी चली गई। तो इस तरीके से कब तीस लाख बेरोजगार नौजवानों को नौकरियां मिलेंगी? अब रहा पेट्रोल और डीजल, एलपीजी, पिछले दो महीनों में ढाई सौ रुपया एलपीजी गैस की कीमत बढ़ गई। कल दो सौ छियासठ रुपये कमर्शियल सिलेंडर की कीमत बढ़ गई। तो हम ये कहेंगे कि इसको जीएसटी के दायरे में लाया जाए और वैट और सेल टैक्स जो है इसको ख़त्म किया जाए, और जो बेरोजगार नौजवान हैं हमारे, हमारे पावर प्रोजेक्ट्स, हमारे आप प्राइवेटाइजेशन कर रहे हैं बिजली की, ऐसा नहीं चलेगा। और आज जो मुद्दा था, मैंने आपके सही सवालों का सही जवाब दे दिया है कि मुझे ये रोड मैप है और इससे कम ये जो मांगे छोटे पेटी टाइमली मोमेंट्री स्लोगन्स होते हैं, मिसलीड मत कीजिए। और अगर आप इंकलाब नहीं ला रह सकते हैं रियासत के दर्जे की वापसी के लिए, तो अलग अलग बयानबाजी करके, अलग अलग मीटिंग्स करके इस डिमांड को जो रियासत के लोगों की रियासत के दर्जे की वापसी विशेष अधिकार 370 की है, उसे कमज़ोर मत बनाइए। ये आपसे विनती है, हाथ जोड़ करके आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप इसी रोड मैप पे चलिए और मैं आपके साथ हूं और पूरे का पूरा रोड मैप इंप्लीमेंट कीजिए और तभी रियासत के लोग, अवाम, नौजवान खुश रह सकेंगे।
जी धन्यवाद।
धन्यवाद रश्मि।
धन्यवाद Sunil Dimple जी हमारे साथ जुड़ने के। दर्शकों, ये थे हमारे साथ मिशन स्टेट STATEHOOD के प्रधान Sunil Dimple जी, जिन्होंने साफ तौर पर कहा है कि जिस तरह से आपने देखा कैप्शन में लिखा कि वो लोग मांग कर रहे हैं कि जो कहते हैं जम्मू को हमारा अलग दर्जा चाहिए, जो ब-, भाजपा की बी पार्टी है, इनका साफ तौर पर कहना है हम जोड़ने में विश्वास रखते हैं, तोड़ने में हम चाहते हैं जम्मू Kashmir Ladakh एक हो जैसे पहले था, उनको अलग करने की बात वही कर रहा है जो भाजपा की B-TEAMS होगी। और साथ ही साथ इन्होंने कहा कि जिस तरह से मिशन STATEHOOD ने कहा कि जब तक हमारे ब-, राजाओं महाराजों की, हमारे बुजुर्गों की विरासत हमें वापस नहीं मिलती, ये मिशन को लेकर हमेशा उसी पर चलते रहेगा। और एक रोड मैप जो उन्होंने तैयार किया था, उसी रोड मैप पर आज देखा जाए तो हर पॉलिटिकल पार्टी, हर सियासी नेता उसे फॉलो कर रहे हो। जिस तरह से आप देख रहे हैं कि ज-, यूनाइट जम्मू मिशन के लेकर आज बड़े-बड़े अलग-अलग पार्टीज के दिग्गज नेता बैठेंगे। अब क्या बात होती है, क्या Sunil Dimple जी ने जो सुझाव दे दिया है उस पर बात होगी या नहीं होगी, या जो बेरोजगार नौजवान है जिस तरह से Sunil Dimple जी ने कहा, क्या उन पर बात होगी या नहीं होगी। जिस तरह से उन्होंने कहा कि अब 370 और मिशन STATEHOOD यानी राज्य का दर्जा वापस लेने की मांग लगातार अब जारी रहेगी। निमंत्रण इनको भी था, पर इन्होंने ये कहा कि आज कोई समय की व्यवस्था के कारण हम नहीं जा, वहां पर जा सकते। पर आज जिस तरह से आप देख रहे हैं सियासी सरगर्मियां शुरू हो चुकी हैं, हर तरफ अलग ही माहौल नजर आ रहा। अब ये माहौल जनता को कितनी राहत देता है, सवाल बड़ा ये है कि अब आज जो दिग्गज नेता बैठने जा रहे हैं, क्या नई तस्वीर उभर कर आएगी, क्या एक नया विजन लेकर ये सारे नेता आएंगे या वही रहेंगे कि जिस तरह से पहले सियासी जो पार्टियां करती हैं आम जनता के साथ। अब देखते हैं आज की पार्टी में मीटिंग में क्या होता है। और जिस तरह से गुलाम नबी आज़ाद जम्मू में आज दिवाली मिलन कार्यक्रम करने जा रहे हैं, उस दिवाली मिलन कार्यक्रम में वो जनता को किस तरह से संबोधित करते हैं, ये भी बड़ी बात है। और जिस तरह से देखते हैं Sunil Dimple जी ने कहा कि हमें राज्य का दर्जा वापस चाहिए, 370 वापस चाहिए। और जहां पर एक तरफ भाजपा के नेता साफ तौर पर कह चुके हैं कि 370 क़यामत की आखिरी रात तक भी वापस नहीं आएगा। ये अब जनता को डिसाइड करना है कि जनता क्या चाहती है, जनता किसको अपना प्रतिनिधि चुनेगी आपके, ताकि जिस तरह से लगातार परेशानियों से, बेरोजगारी से हमारे युवक जूझ रहे हैं, हमारी जनता महंगाई की मार से जूझ रही है, क्या उससे निजात पानी है या जैसे जी रहे हैं वैसे ही जीना है। चलिए अपने कमेंट ज़रूर कमेंट बॉक्स में दीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से शेयर कीजिए क्योंकि आपके कमेंट हमारे लिए बहुत ही मूल्यवान है। जुड़े रहिए ऐसे हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।